हलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल गुडिया रानी यह है सुजाता का घर और यहां पर राजेश किछिन में काम कर रहा है और इधर लेविग रूम में सिम्मी रोजी और सुजाता बाते कर रही है और यह प्यारा सा विक्की बैठा हुआ है और इधर बैडरूम में देवी खर्राटे मार मार के सो रही है तो देखते हैं आज की वीडियो में क्या होता है उससे पहले जैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और वीडियो को लाइक कर दीजिए लेट्स टार्ट अरे सिमी जी आज तु विक्की को लेके आई हो क्या सोया नहीं है क्या जी अरे आज चिडचड़ा हो रहा है इसलिए मैं इसको लेके आ गई सोया आई नहीं सुबैसे रोगे जा रहा है रोगे जा रहा है चलो मैं तुमको उनकी सोजाता हर के लिए चलती हूँ अरे अरे प्यारा बच्चा विकी चुटा सा बच्चा है आजाए करू भाबी इसको लेकर बड़ा क्यूट लगता है मुझे अरे तुमारे घर आने के लिए तो रोता रहता है इसलिए मैं इसको ले आती हूँ कभी कबार आज आ गया सोया नहीं न अब ऐसे थोड़ी दर में सो जाएगा ये और फिर एक्दम से वहाँ पर रंगुली और गौर भी बैजाते हैं अरे क्या हो रहा है क्या बाती चल रही है अरे आईए आईए रंगुली जी बैठी आप भी कुछ बाते नहीं चले बस इदर उदर की ऐसे ही हाँ सही हाँ आंटी देवी कहाँ पर है अरे वीता देवी तो अंदर सो रही है बैडरूम में जाओ अंदर चली जाओ ओके आंटी और गौर्वी देवी से मिलने जाने लगती है उसके बैडरूम में देवी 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 अरे सो रही हो तुम तो क्या हुआ आच स्कूल में नहीं आई थी अरे उठो देवी और गौर्वी के वाद सुनकर देवी उठने लगती है अरे गॉर्वी तुम यहाँ पर कैसे अरे मैं तुमसे मिलने आये हूँ उठो तो सही हाँ बोलू क्या बात है अरे देवी तुमको मुझे एक बात बतानी थी एक बहुत बड़ा सीक्रेट कैसा सीक्रेट गॉर्वी अरे आज जब मैं स्कूल से आ रही थी तो एक अम्मा रास्ते में कुछ पोशन बेच रही थी पोशन क्या होता है अरे पागल पोशन मतलब जादवी पानी क्या जादवी पानी ओ अच्छा अच्छा तुमने लिया क्या गॉर्वी टेंटें ओ वाव गॉर्वी इनके बारे में तो मैंने सिर्फ किताबों में पढ़ा था ये तो सच में होते वाव किते प्यारे लग रहे हैं और ये मुझे पता था तुम्हें अच्छा लगेगा इसलिए मैं इसको ले आई थी पहले ही और अब पता है क्या अब हम इसको पीएंगे पर इसको पीने से होगा क्या अरे बुद्धू मैं इसको लेकर आई हूं ये दोनों ही बहुत कमाल के हैं इस पिंक वाले को पीने से हाइट बढ़ जाती है और फिर ये जो परपल वाला है इसको पीने से जितनी आपको हाइट चाहिए उतनी हो जाती है हे, ऐसा क्या चलो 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 पीते हैं, पीते हैं, मतलब हम भी बड़ी जैसे हो जाएंगे अरे वा गौरवी, यह तो तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुम इनको ले आई तिलो तिलो पीते हैं ये मैं पिंक वाला मैं पियूँगी प्लीज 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 गौरवी प्लीज बिलकुल नहीं तुम्हें सिर्फ दिखाने के लिए लेके आई हूं मैं ये ये पिंक वाला तो मैं ही पियूँगी तुम बस देखो गौर्वी मैं तुमसे बात नहीं करूंगी अगर तुम मुझे नहीं दोगी तो अरे अरे दूंगी दूंगी पेले मैं पी लेती हूं फिर तुम पी ले ना ठीके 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 पीओ तुम पीओ पेले और यहाँ पर गौर्वी तो बड़ी है चलाक तो वो मनी मन सोचती है पागल है पागल देवी तो मैं तो सारा पी जाओंगी पोशिट और अपी हाइड बड़ा लूँगी सारी और देवी को दूँगी दूसरा वाला अरे याज तो मैं बहुत थक गया अब चलता हूं बाते करने हो और भाई क्या चल रहा है इधर कुछ नहीं भाई आवस वाही सब बाते कर रहेते हम तो और दूसरे तरफ गौर्वी वो पोशिण पिने लगती है हाँ अब मैं ये पोशिण पेमी सारा बेवी अब तुम देख न केसी कमाल करता है ये पोशिण अरे नहीं तुमने तु सारा पोशिण पिलिया गौर्वी तुम कित्ती जूटी हो हाँ हाँ मुझे नहीं दिया अब तो मैंने पी लिया अब तुम दूसरा पी ले ना हाँ और अचानक ही देदी की शरीर में कुछ बदला होने लगता है अरे अरे मुझे बहुत दर्द हो रहा है अरे मेरी मास पेशिया अरे मेरी बोड़ी बहुत तोट रही है अाँ मुझे नहीं पता देवी मुझे बहुत तर्द हो रहा है और एक दम से गॉर्वी का मुद्धा हो जाता है और गॉर्वी के पेर भी बड़ने लग जाते है और देखते ही देखते गॉर्वी बहुत जादा बड़ी हो जाती है और विशाल जाइंट रूप ले लेती है मम्मी पापा रंगुली आंटी अरे बेटी क्या हुआ ऐसे चिलाते हैं तो आ रही हो गॉर्वी कहा है हाँ मेटा क्या हुआ तुमने मेरा भी नाम लिया था अरे बोलो बेटा क्या हुआ अरे मम्मी पापा और अंगुली आंटी गॉर्वी बहुत बड़ी हो गई है बहुत ज़्यादा बड़ी भूत लग रही है वो भूत देखो से जाके कोई बड़ी हो गई है मतलब बड़ी हो गई हूँ और वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो जाती है और लंबी हो जाती है सारे घर से बड़ी हो जाती है मम्मे मैं कितनी बड़ी हो गई हूँ वो बहुत बड़ी हो जाती है मम्मे देखो ना मैं कितनी बड़ी हो गई हूँ अरे, ये क्या है? ये क्या बला है? ये कैसे बड़ी हो गई है? अरे, ये तो बहुत जादा बड़ी हो गई है, अब क्या हो गई है? बेवी अरे मैं क्या करूँ तुम्हारी गल्टी है सब तुम्हारी गल्टी है मेरी ही गल्टी है रोते रोते गौर्वी किर जाती है और सब उसे देख रहे होते हैं अब मैं कभी भी पहले जैसी नहीं हो सकती हूँ मैं ते बड़ी हो गई हूँ अब सब मुझसे नफरत करेंगे मैं भूत नी लग रही हूँ मैं शैतान लग रही हूँ यह सब हुआ कैसे तुम इती बड़ी कैसे हो गई हो बताओ गॉर्वी तुमारी कुई शैतानी है जरूर यह और नंगोली जी में निकालता हूँ आपको और सब लोग गॉर्वी को अटाने लगते हैं जिससे रंगोली को निकाल सकें दम लगा के है लेकिन जैसे ही गौर्वी हिलती है वो सब को गिरा देती है और सब गिर जाते हैं अरे-अरे क्या हो गया मुझे ठीक करो आहा तो मैं ठीक करने के चकर में हम तो मार रहे हैं बता आतीव नहीं हो लड़गियों पता नहीं क्या हो गया इसको गोर्वी बेटा, आकिर हुआ क्या है तुमको मुझे बताओ गोर्वी बेटा और गोर्वी उठने लगती है मम म और वो उठकर बैठ जाती है बताओ गोर्वी बेटा क्या हुआ तुम इतनी बड़ी कैसे हो गई ममा वो ना मैं स्कूल के बाद एक अम्मा से पीने का जादूई पानी लाई थी और वो मैंने देवी को भी दिखाया था हाँ रंगुली आंटी और वो इसने पी लिया जादूई पानी? कैसा जादूई पानी बेटा? अंकल वो अम्मा ने कहा था कि मैं तुमको दो शीशी दे रही हूँ जादूई पानी की और जिसे पीकर मुझे बहुत ज़्यादा लंबी हो जाऊंगी और वो बोतल मैंने पूरी पी ली और मैं ऐसी हो गई हूँ देवी जाओ वो जादूई पानी लेकर आओ मैं भी देखू आखर कैसा जादूई पानी है अभी लेकर आती हूँ मुझे पहले ही पता था यह इसी की शरारत होगी पागल लड़की है यह किसी करें सुनती है क्या जुरूद थी किसी अंजान से ऐसे पोशन लेने की कौन अम्मा थी क्या देगी पता नहीं यह क्या हो गया वतानी कभी ठीक भी होगी है नहीं अरी नहीं भाबी हिमत रखिये हर चीज़ का कोई न कोई सल्यूशन होता है सब ठीक हो जाएगा हम ठीक कर देंगें गौर्वी को यह रही पापा वो जादूई पोटले जिनमें जादूई पानी है कौन से पोटल से पिया था देवी बेटा इससे या इससे यह पिंक वाला पिया था इसने और पूरा पी लिया और इतनी बड़ी हो गई और यह वाला नहीं पिया गौर्वी बेटा उसने क्या कहा था आम माने एक बार दरूर बताना अंकल आम माने कहा था कि पिंक वाला पीयोगी तो बहुत लंबी हो जाओगी और उसने कहा था कि परपल वाला पीओगी तो फिर तुम अपने मन मुदाबिक हाइट कर पाओगी और मैंने पिंक वाला पूरा पी लिया तो ये बात है तो इसका मतलब अब तुम्हें परपल पीना है अरे नहीं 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 ये रिस्क मैं नहीं लूँगी बिल्कुल नहीं लूँगी इसे मैं कुछ नहीं पिलाओंगी पता नहीं से क्या हो जाएगा अरे रंगुली जी अब चिंता मत कीजिए दुनिया में रिस्क तो लेना ही पड़ता है लाइफ ही ऐसी है क्या कर सकते हैं अब इसने ले लिया रिस्क तो इसे और अब लेना पड़ेगा एक बार और प्लीज रंगुली जी समझेए ये ठीक हो जाएगी मेरा दिल कहता है हाँ रंगुली जी राज इसने बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं ऐसा तो रिस्क लेना ही पड़ेगा ठीक है बेटा तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी ये वाला दूसरा पोशिन पीलो बेटा ये लो बेटा पोशिन पीलो ये वाला ठीक है अंकल और वो परपर पोशिन गौर्वे पे ने लगती है और वो पोशिन पीलेती है सब ठीक हो जाएगा बीटा सब ठीक हो जाएगा सब हो जाएगा ठीक मुझे बहुत दर्द हो रहा है ममा नहीं तो पहले जिसा है दर्द है जब मैं बड़ी हुई थी और गौर्वी का मूँचीज होने लगता है और गौर्वी का मूँचीज हो जाता है मेरी हाथ मेरी पैल अरे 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 मेरी मची ठीक हो गई गौर्वी गौर्वी बेटा ऐसे फालतू कचीज मत किया करो बेटा यसा मत करिदा करो मैं ठीक हो गई हो मैं ठीक हो गई मैं ठीक हो गई है देवी देखो ना मैं बच्ची हो गई वापस से अब मैं कभी बड़ी नहीं होगी मामा तभी कहते हैं बेना सुचे समझे कुछ काम नहीं करना चाहिए ना खरीदना चाहिए और ना पोशन पीना चाहिए ऐसा वैसा पता नहीं कौन क्या दे जाए तो दोस्तों यह थी आची कहानी कैसे लगी अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर कर सब्सक्राइब करें अब म